हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल exampathfinder पर। आज हम आपके लिए लाइब्रेरी ट्रेनी की पोस्ट से जुड़ी हुई कुछ जानकारियाँ लेकर आए हैं, जो कि NIT Raipur यानी national institute of technology Raipur की तरफ से direct recruitment के बेसिस पर जारी की गई है। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं सबसे पहले इसकी क्वालिफिकेशंस के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसके अंदर मास्टर्स डिग्री मांगी गई है, वो भी लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन के फील्ड में यानी एम एल आई एस मांगी गई है, और इसमें आपको फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए, तो जब भी आप इसमें एप्लीकेबल होंगे। चलते हैं इसकी एज लिमिट देखते हैं। तो यहाँ पर एज लिमिट क्लियरली मेंशन है कि आपको 18 से 30 साल के बीच का ही कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकता है, यानी कि आपकी मैक्सिमम एज लिमिट जो होनी चाहिए वो 30 ईयर्स होना चाहिए। चलते हैं और देखते हैं इसकी स्टार्टिंग डेट के बारे में। तो इसकी स्टार्टिंग डेट हम देखते हैं 7 दिसंबर 2021 है और लास्ट डेट है 23 दिसंबर 2021। यहाँ पर आपको हम इनका ऑफिशियल वेबसाइट भी प्रोवाइड करते हैं, तो जिसमें कि आप इनके ऑर्गेनाइजेशन के बारे में और भी कुछ जानना चाहें तो वो आप जान सकते हैं। ये एप्लीकेशन प्रोसेस एक ऑफलाइन प्रोसीजर है, तो जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो अपने सभी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स के साथ अपना एप्लीकेशन फॉर्म अटैच करें और इस पते पर भेज दें। आगे हम चलते हैं और देखते हैं इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमारे प्लेटफॉर्म यानी exampathfinder पर अवेलेबल है, तो वहाँ पर आप जाके इसको आसानी से देख सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, इसके अंदर 5 ही वैकेंट पोस्ट हैं जिनके लिए एप्लीकेशन आया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका स्टिपेंड यानी जो सैलरी है पर मंथ वो है बाईस हज़ार रुपये जो कि आपको मिलेगा। ये एप्लीकेशन प्रोसेस जो है वो एक रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के थ्रू कंडक्ट किया जाएगा। तो आपको पहले रिटन एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आपका फाइनल फेस यानी इंटरव्यू फेस क्लियर करना पड़ेगा, तभी आपका वहाँ पे सिलेक्शन होगा। जो इंटरव्यू है और जो एग्ज़ाम है उनकी डेट्स यहाँ पर दी हुई हैं। तो एग्ज़ाम की डेट है 4 जनवरी 2022, जो कि आपका मॉर्निंग में सुबह साढ़े दस बजे होगा। फिर उसके बाद जैसे ही आप उसका एग्ज़ाम क्लियर करते हैं उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, वो भी 4 जनवरी 2022 को है, लेकिन ये इंटरव्यू की टाइमिंग 2:30 बजे है दोपहर। और वेन्यू आप देख सकते हैं यहाँ पे सेंट्रल लाइब्रेरी NIT Raipur में है, तो आप यहाँ पर जाकर इसको दे सकते हैं। इसी तरह से और आप, अगर आप इंग्लिश एडवर्टीजमेंट को देखना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट www.alert.exampathfinder पर जा सकते हैं और वहां जाकर इसको देख सकते हैं। इस पोस्ट से जुड़ी हुई या हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़ी हुई आपके कोई क्वेरी हो और आप उसको पूछना चाहते हो, तो आपको कोई क्वेश्चन अगर पूछना है तो आप हमारे फॉरम यानी कि community.exampathfinder.com पर जा सकते हैं और वहां पर नीचे जाके राइट और रिप्लाई सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम आशा करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और ये जानकारियाँ आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगी। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारी वीडियोस को शेयर करेंगे एंड सब्सक्राइब भी करेंगे। और इस तरह की वैकेंसी से जुड़ी कोई, अ, जानकारियों को देखने के लिए आप हमारा exampathfinder का जो चैनल है इसे सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को क्लिक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए good bye and thank you.